हाथों में पूजा की थाली, आई रात सुहागों वाली। ओ चाँद को देखूँ, हाथ में जोड़ूं, करवा चौथ का व्रत मैं तोड़ूं। तेरे हाथ से पीकर पानी, दासी से बन जाऊँ रानी। आज की रात जो मांगे कोई वो पा जाए रे।
नमस्कार, स्वदेश न्यूज़ में आप सभी का स्वागत है। किसी ने क्या खूब कहा है कि रिश्तों की माला तो विश्वास के फूलों से बनी होती है और अगर प्यार का रंग भरा हो तो हर उम्र में खुशी मिलती है। और देखिए, जो रिश्तों की शुरुआत है, ये रिश्तों की शुरुआत होती है एक लड़की और लड़के के विवाह के बाद, यानी कि उनके परिणय सूत्र में बंध जाने के बाद। दो परिवारों का मिलन होता है, दो आत्माओं का मिलन होता है और साथ ही साथ दो संस्कारों का भी मिलन होता है। और किस तरह से एक जो लड़की है वो वधू बनकर, बहू बनकर किसी दूसरे घर पे आती है, उनके संस्कारों को अपनाती है और उसके बाद उस घर में घुल मिल जाती है और वहीं उसका परिवार हो जाता है, वही उसकी दुनिया हो जाती है, जहां उसका पति होता है, उसके साथ उसके सास ससुर होते हैं, उसके बच्चे होते हैं। और आज जिस विषय पर हम बात करने जा रहे हैं वो है करवा चौथ। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारे भारत देश में साल के जो बारह महीने हैं, कोई ना कोई त्योहार, कोई ना कोई उत्सव ज़रूर मनाया जाता है। और बात जब करवा चौथ की आती है तो सुहागिन स्त्रियां बड़े ही सज कर, सोलह श्रृंगार करके अपने पति की लंबी आयु के लिए और उसकी कामना के लिए व्रत करती हैं। और ये व्रत किस प्रकार से करती हैं और साथ ही साथ आज के बदलते परिवेश में करवा चौथ का कितना महत्व है, और अगर एक जो नारी है वो वर्किंग वुमेन है तो वो कैसे मैनेज करती है, घर में किस प्रकार से वो मैनेज करके बाहर निकलती है और फिर उसी तरोताज़गी के साथ शाम को आती है और अपने पति की आरती उतारती है, चंद्रमा जी से यही दुआ मांगती है कि उसके पति की आयु जो है वो दीर्घायु हो। तो चलिए इस विषय पर करते हैं बातचीत और मैं सिमरन आप सभी का स्वागत करती हूँ करवा चौथ स्पेशल इस प्रोग्राम में। सबसे पहले मैं अपने सभी गेस्ट से आपको रूबरू कराती हूँ। सबसे पहले हम मुलाकात करेंगे मेरे जो दाएं साइड में बैठी हुई हैं, मरून कलर का सूट पहन के, वो हैं आराधना सिंह चौहान जी, ब्यूटिशियन हैं, जबलपुर शहर में बड़ा जाना पहचाना नाम है। उसके बाद मैं बात करूंगी, गायनिक हैं, डॉक्टर हैं, डॉक्टर शारदा जी। मेरा नाम मैंने आपको बता दिया है। और मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे हैं शिवीना जी, फैशन जगत में एक जाना पहचाना नाम संस्कारधानी जबलपुर शहर में। और मेरे लेफ्ट हैंड साइड में आप देख रहे होंगे प्रियंका कलचुरी जी हैं और दीवा क्लब चलाती हैं, एक सोशल वर्कर भी हैं, बड़ी एक्टिविस्ट है और हर एक फील्ड में आप कहें तो अभी जैसे कि कोरोना का समय चल रहा था तो इन्होंने बाकायदा जिसको हम कहते हैं ऑनलाइन कंपटीशन, बहुत सारे कंपटीशन कराए और इस प्रकार से सभी को घर में बिजी रखा और साथ ही साथ क्लब में भी बिजी रखा। तो आइए करते हैं शुरुआत और जानते हैं सबसे पहले हम आराधना जी से, ब्यूटी जगत से जुड़ी हुई हैं और करवा चौथ की अगर बात की जाए तो 2019 का जो करवा चौथ रहा और अब 2020 की बात करें तो कितना अंतर पड़ा और साथ में कितने क्लाइंट्स आ रहे हैं, व्यापार पर कितना प्रभाव पड़ा आपके?
नमस्कार, मैं आराधना सिंह चौहान। जो कोरोना काल में और उसके पहले का करवा, उसमें बहुत बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा, क्योंकि कोरोना का ये जो महामारी है उसका इतना ज़्यादा खौफ है हमारे क्लाइंट्स में कि ये हमारा जो ब्यूटी जगत है वो बेसिक नीड्स में नहीं आता है, ये सेकेंडरी है और सोशलाइजेशन नहीं है। सिंस सोशलाइजेशन नहीं है तो फिर आपको कहीं प्रेजेंटेबल नहीं होना है, तो ऑब्वियसली क्लाइंटेज का तो बहुत ज़्यादा मतलब बिजनेस तो हम लोगों का बहुत स्लैकिंग पीरियड में था।
जी।
स्टिल अब करवा चौथ के कुछ दिन से हम लोग में बड़ा उत्साह है, क्योंकि महिलाएं में अब मैं हमने देखा है, नोटिस कर रही हूँ कि काफ़ी महिलाएं अब बाहर निकल रही हैं और करवा चौथ का होता ही है इतना क्रेज़ कि
कंपटीशन से बढ़ जाता है कि मैं सबसे ज़्यादा बेटर लगूं।
एब्सोल्युटली, और सुंदर लगने और फिर पति को लुभाना है, पति की तरफ मतलब उनके लिए एक साल में एक पहला एक त्यौहार है जो उनके लिए रहना है, तो ऑब्वियसली सभी सुंदर दिखना चाहती हैं। तो अब बहुत अच्छा मतलब आ गया है, काफ़ी अच्छी क्लाइंटेज, रिस्पांस भी काफ़ी अच्छा आ रहा है।
और रिस्पॉन्स
I hope कि अब आगे हमारा जो बिजनेस है अब बिल्कुल टॉप पे रहेगा।
बिल्कुल, यानी कि करवा चौथ से शुरुआत हो चुकी है और क्लाइंट बढ़ रहे हैं और साथ ही साथ अगर हम बात करें दीपावली के बाद एकादशी आएगी और शादियों का भी सीज़न आ जाएगा। हमारे साथ में है डॉक्टर शारदा जी, आप एक गायनिक हैं, डॉक्टर हैं, बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है एक डॉक्टर की। ऐसे में जब आप करवा चौथ रहती हैं, सुबह से आप जल नहीं ग्रहण करती हैं, भूखा भी रहना है और साथ ही साथ अपने पेशेंट्स को भी डील करना है, घर का मैनेजमेंट भी संभालना है, तो कितना सहयोग पतिदेव करते हैं?
नमस्कार। सबसे पहले तो मैं इस बात पर जाऊंगी कि भूखे रहना है, पेशेंट देखना है। पेशेंट देखना जो है वो हमारी प्राइमरी ज़रूरत है। भूखा रहना ये हमारी इच्छा पर है।
और सारी चीज़ें हम बहुत अच्छे से मैनेज कर सकते हैं अगर हमें दो चीज़ें हों। पहली बात एक इच्छा शक्ति की चीज़ होती है और दूसरी बात है पॉजिटिविटी। तो अगर आपकी इच्छा शक्ति है और आप किसी चीज़ को कर रहे हैं तो आप उसको बहुत अच्छे से कर सकते हैं। और दूसरा मेरे जीवन के कुछ उद्देश्य हैं कि मैं जिस काम को उसको मैं हमेशा फॉलो करती हूँ कि जिस काम को भी करना है उसको खुशी खुशी करना है, अदरवाइज नहीं करना है। क्योंकि अगर हम खुशी से करते हैं तो हम फास्ट भी रखते हैं और पेशेंट्स भी देखते हैं।
जी।
और शाम तक शायद आप विश्वास न करें कोई ऐसी फीलिंग ही नहीं आती कि फास्ट है। और मुझे तो कभी-कभी ये लगता है कि फास्ट के साथ अगर हम अपने आप को बिजी रखते हैं और पेशेंट देखना, अगर हम फास्ट रखें और पेशेंट ना देखें, पेशेंट को निगलेक्ट करें या पेशेंट से चिड़चिड़ा के बात करें, तो मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा फास्ट रखना व्यर्थ है। क्योंकि हम जब पेशेंट को देखते हैं तो पेशेंट की हमारे साथ दुआएं भी होती हैं। हम दुआ जरूर मांगते हैं चंद्रमा से अपने पति की दीर्घायु के लिए, लेकिन जो पेशेंट्स की दुआएं होती हैं वो हमारे सिर्फ पति के लिए ही नहीं, हमारे लिए, हमारे परिवार के लिए, सबके लिए बहुत फलदायी होती हैं, जो कि लॉन्ग रन में हमें रिवॉर्ड देती हैं। तो मेरा तो यही कहना है कि फास्ट रखना से ज़्यादा ज़रूरी पेशेंट देखना और फास्ट रखना, क्योंकि हमारे कल्चर में है, हमारे संस्कार में है, तो उसको भी मैंने आज तक नहीं छोड़ा है। और मैं जब एमपी में शादी होकर के आई थी तो यूपी में तो करवा चौथ का बहुत ज़्यादा वो है, और मैंने तो बचपन से माँ को भी देखा था और मैं वही चीज़ मैं फॉलो करती थी। मैंने, आप लोग यकीन नहीं करेंगे शायद कि मैंने कभी जल भी ग्रहण नहीं किया। अभी इधर ज़रूर कुछ स्वास्थ्य के कारण से मैं दो चार साल से चाय लेने लगी हूँ, वो भी एक बार ले लेती हूँ अगर इच्छा हुई तो, डिपेंड करता है कि मेरी स्वास्थ्य कैसा हो रहा है। अदरवाइज़ मैं निर्जला ही करवा चौथ रहती हूँ। और मुझे लगता है कि अगर आपकी इच्छा शक्ति है तो आपको कभी ना थकान होगी और ना कभी चिड़चिड़ापन आएगा। बस इच्छा शक्ति की और एक फीलिंग की ज़रूरत होती है, आपके विचारों की ज़रूरत होती है।
तो बहुत ही अच्छी बात कही उन्होंने कि एक फीलिंग की ज़रूरत होती है और इच्छा शक्ति की बात की, और साथ ही साथ सबसे महत्वपूर्ण बात कि कर्म ही पूजा है। और अगर आप एक डॉक्टर हैं तो सबसे पहले आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है अपने पेशेंट्स की देखभाल करना और उनको और उनकी प्रॉब्लम्स को सुनना और उसको साथ ही साथ सॉल्व करना। बात हम शिविना जी आपसे करेंगे, फैशन जगत से आप जुड़ी हुई हैं और जो करवा चौथ का एक ज़्यादा क्रेज़ रहता है पंजाबियों में, आप पंजाबी भी हैं, सुबह उठ के एकदम जिसको कहते हैं भोर के पहले सगरी आप लेती हैं जब, और कैसा माहौल रहता है घर में, और इस बार अगर बात करें तो कैसा रहेगा?
राइट, नमस्ते एंड सभी को करवा चौथ की बहुत बहुत शुभकामनाएं। मैं शिवीना आहूजा और डेफिनेटली मुझे एक पंजाबी कल्चर से इटसेल्फ बहुत लगाव भी रहा है और जब एक मैरिज का टाइम आता है तो I was very much clear, एक अपनी एज में मैं बहुत क्लियर थी कि मुझे किसी और कास्ट में मैरिज करनी ही नहीं है, just because I just love the ritual.
हम्म
और मे बी शायद ये करवा चौथ एक ऐसा रिचुअल है जो अ, बहुत एक अट्रैक्टिव सा भी है और पंजाबियों का जो जिस तरह से उसको सेलिब्रेट किया जाता है, और मे बी मुझे तो Punjabi culture I like most.
Hmm
Yes, कैसे हम करवा चौथ करते हैं, हम सरगी uh, के लिए सुबह उठते हैं और हमारे उसमें कल्चर में बोलते हैं कि तारों की छाँव से पह में, मतलब तो जो सरगी होनी चाहिए, नहाना धोना होना चाहिए एंड एवरीथिंग शुड बी आपको तारों की छाँव में ही करना होता है।
हम्म। हम्म।
तो पाँच बजे से जब तक तारे तारे रहते हैं तब तक हमें तो वो वैसा स्केड्यूल बना के करना होता है डेफिनेटली, क्योंकि अच्छा भी दिखना है तो हेयर वॉश एंड एवरीथिंग ये सब तो हमारे में ये सब बाद में नहीं करते। इनफैक्ट ब्रशिंग भी you can't do after, तारों की छाँव में ही सब कुछ करना होता है।
hmm.
तो एक स्केड्यूल बनाना पड़ता है कि कितना टाइम आपको अपने हेयर वॉश एंड फिर उसके बाद हाँ सरगी के लिए डेफिनेटली I am मतलब एक तरह से न्यूक्लियर फैमिली में हूँ।
हम्म।
तो वैसे पहले बिफोर मैरिज जॉइंट फैमिली में थी तो वहाँ देखा कि अ, सभी अ, चाची मम्मी लोग एक साथ बैठती थी एंड दादी वगैरह सब सरगी एक साथ पूरी टेबल लगती थी।
हम्म।
But in as because of nuclear family थी है, एक मेन्यू रेडी करती हूँ कि मेरे लिए एक परांठा होना चाहिए, एक कचौरी होनी चाहिए।
हम्म।
I don't like much मीठा और इन स्पेशली इन सरगी, बट फीनिया हमारी एक कल्चर की वो है जिसको एज ए शगुन लेना होता है।
हम्म। हम्म।
और मैं डेफिनेटली प्रेफर करती हूँ कि मैं थोड़ा थोड़ा खा लूँ और बाकी सारा बचा हुआ अपने हस्बैंड को खिला दूँ।
हम्म।
तो फीनियाँ जो भी बनती हैं वो पूरी ख़त्म करनी होती है तो मैं एक स्पून लेके बाकी अपने हस्बैंड को खिला देती हूँ।
जी।
तो दिस इज़ कि वो अच्छा लगता है कि हस्बैंड बच्चे सब बैठे हैं सरगी के टाइम पर और ये एक बॉन्ड है एक तरह से। वैसे तो मैं फास्ट नहीं रखती हूँ, अभी तक कुछ नहीं रखा, बट येस करवा चौथ का एक अलग क्रेज़ रहता है। और ड्यूरिंग प्रेगनेंसी भी आया और सोचा कि सब लोग बोलते हैं कि अगर नहीं हो रहा है तो just take some water, but नहीं, पता ही नहीं चलता।
hmm. हम्म।
मे बी एक फीलिंग है, एक बॉन्डिंग है, उसके कारण सब कुछ हो जाता है। एंड डेफिनेटली बहुत इंजॉय करते हैं। ड्यूरिंग दिस कोविड भी मुझे नहीं लगता कि because it's a ritual और it's a bond in between husband and wife, तो मुझे नहीं लगता इसमें कुछ चेंज आएगा या सेलिब्रेशन में कुछ चेंज आएगा।
हम्म।
उसी एंथुसियाज्म के साथ, उन्हीं चीज़ों के साथ। हमें ऐसा भी नहीं है कि नहीं ज़्यादा वास्ट गैदरिंग नहीं है तो थोड़ा रेडी होने में कम कर लें, थोड़ा वो कर लें, नहीं, everything should be proper because we are getting ready for our husband.
हम्म। Hmm.
So definitely कुछ भी फ़र्क नहीं आना कोविड के कारण।
हम्म।
Yes, be safe, safety point of view से जब आप पूजा में जाते हो तो आपको थाली करनी है, क्राउड है तो you should carry mask, designer mask ले सकते हो, मैचिंग मास्क ले सकते हो।
hmm. हम्म। हम्म।
तो डेफिनेटली उनको फॉलो करते हुए फैशन को भी फॉलो करो एंड सेफ्टी मेजर्स भी फॉलो करो।
That's it.
तो बहुत अच्छी बात कही कि फ़ैशन को तो आप बिल्कुल बरकरार रखें, उसमें बिल्कुल कमी नहीं आनी चाहिए। सेफ्टी मेंटेन रखिए और एक ब्लश करने लगती हैं जब वो कहती हैं कि मैं कुछ मीठा खा रही होती हूँ तो, तो एक स्पून मैं खाती हूँ, बाकी अपने हस्बैंड के लिए बचा देती हूँ, तो ये भी यहाँ पे भी प्यार है। और अब बात करते हैं हम प्रियंका जी से कि कैसा रहता है आपके घर में माहौल अ, इसका करवा चौथ का और पतिदेव कितना सहयोग करते हैं? क्योंकि आप बहुत एक्टिव रहती हैं, हर एक कंपटीशन में बिज़ी रहती हैं, क्लब्स चलाती हैं, सोशल वर्क करती हैं, तो कैसा सब मैनेज करती हैं?
Hello everyone, this is Priyanka Kalchuri Agarwal. हाँ जी सिमरन, मैं राइट मेरे को हस्बैंड का शुरू से ही बहुत ज़्यादा सपोर्ट रहा है, नो डाउट अबाउट it. और इस जैसे आ, हर साल का करवा चौथ रहता है, इस साल भी मुझे वैसे ही रहना है। हमारे यहाँ एक्चुअली करवा मूव होता है, बट मैं एज शिवीना ने बोला ना, I actually love Punjabi concept also, तो मैं हर साल कभी फ्रेंड्स लोगों के साथ थाली भी you know move कर लेती हूँ फोर टू सिक्स के टाइम में, और उसके बाद आके मम्मी जी और मेरी जेठानी के साथ, हमारी चाची सास लोग भी हैं, हम लोग करवा भी मूव करते हैं।
हम्म, जी। हम्म। हम्म। हम्म।
और अब इस बार एज कोविड है तो ऑब्वियसली हम विथ फुल प्रिकॉशन सेंसिबली के साथ जितना हम कर सकते हैं ट्राई you know कि सैनिटाइज़र एंड एवरीथिंग वो करेंगे।
हम्म।
और हस्बैंड का हमेशा ही रहा है, मतलब वो पूछते रहते हैं फ़ोन कर कर के कि तुम ठीक हो ना, और मैं बिल्कुल ही ठीक रहती हूँ, मुझे सच में सिमरन बिल्कुल पता नहीं चलता है। पानी मतलब एक आदत सी हो गई है, पता ही नहीं चलता है कि रात के आठ बज जाते हैं और मैंने पानी नहीं लिया। बहुत अच्छे से ईजिली you know, और मेरे को लगता है ऐसा सभी के साथ होता है, क्योंकि वो एक फीलिंग जैसे आपने बोली है ना, एक बॉन्डिंग शायद हस्बैंड वाइफ का वो एक रहता है, तो जिससे तो इन्होंने भी मुझे हमेशा सपोर्ट किया।
हम्म। हम्म। जी।
उस दिन भी कभी जजमेंट का कुछ आ जाता है तो मैं ईजिली you know mummy जी से पूछ के या बात करके उस पर्टिकुलर चार से छः के टाइम पे वो भी अगर कभी मैनेज होता है तो फिर हो जाता है, कुछ ऐसी प्रॉब्लम नहीं जाती है शायद you know भगवान का भी ईश्वर का भी रहता है।
हम्म। ईश्वर का।
तो अब इस बार भी you know अब देखें कैसा क्या होता है विद सेंसिबली you know कुछ जो भी हम प्रिकॉशंस के साथ कर सके वैसा करेंगे।
हम्म।
<laughs> सो।
तो हस्बैंड का पूरा साथ रहता है, सहयोग रहता है और कथा की बात करना चाहेंगे क्योंकि आप सभी करते हैं और साथ ही साथ हमारे दर्शकों को भी बताना चाहेंगे क्योंकि आप सबसे बड़ी हैं, यूपी से भी हैं और जो करवा चौथ में एक कहानी आती है उसके बारे में थोड़ा हमारे दर्शकों को इन शॉर्ट बताइए।
होता है कि सात भाई की एक बहन थी और वो बहन बहुत भूखी प्यासी जब दिन भर रहती है तो भाइयों को तरस आ जाता है अपनी बहन को देख करके, तो वो पेड़ पर चढ़ जाते हैं एक पीपल के पेड़ पर और वहाँ से छलनी के पीछे से दिया दिखा देते हैं, जिससे उसको और बताते, एक भाई नीचे रहता है, वो बोलता है कि देखो चाँद निकल आया।
जी। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो बहन जो है वो जल ले लेती है पूजा वूजा करके और चाँद देख करके और खा पी लेती है।
फिर उसके बाद उसको खबर मिलती है कि उसके पति के साथ कुछ अच्छा नहीं हुआ, तो बेचारी बड़ी अफसोस कर जाती है कि मैंने तो इतने अच्छे से व्रत रखा, और फिर वो नेचुरली वो थोड़ा सा रोने लगती है कि मैंने तो कहानी में ऐसा है कि वहाँ से शंकर पार्वती निकल रहे होते हैं और जैसा कि है कि और मैं यहाँ पर भी दिखाया गया, देखिए शंकर पार्वती में भी जो आज का पुरुष और महिला में जो अंतर होता है बेसिक नेचर कि महिला सबसे कंसर्न रखती है, तो वही वहाँ पर भी है कि पार्वती जी सबसे कंसर्न रखती हैं और शंकर जी को बोलती हैं कि देखो ये पूजा का समय है, इतना बड़ा का, साल भर का त्योहार है, कौन जो महिला है वो रो रही है। तो शंकर जी बोलते हैं अरे ये तो दुनिया है, कोई ना कोई रोता और हंसता रहता है, कहाँ कहाँ तक तुम इस सब जगह रुकोगी। लेकिन पार्वती जी की हट होती है तो शंकर जी शायद अगर स्त्री आ, बहुत अच्छे कामों के लिए अपने पुरुष को कुछ मोटिवेट कर सके कि नहीं उन्हें अच्छा ही करना है तो पुरुष गलत रास्ते पर नहीं जाए। तो पार्वती जी शंकर जी से बोलती नहीं नहीं आपको तो चलना पड़ेगा। तो शंकर पार्वती जी वहाँ आते हैं और वो बहुत बताती है अपनी दिन भर की कि ऐसे ऐसे मैंने पूजा किया, सब कुछ किया, लेकिन फिर ऐसा क्यों हुआ। तो नेचुरली अब तो त्रिकालदर्शी थे शंकर जी, बोलते हैं कि नहीं तुम तुम्हारे साथ ऐसा ऐसा हुआ। फिर भाई लोगों को भी लगता है कि हाँ मैंने गलत करवा दिया, तो बोलते कुछ नहीं, तुम पति की जो बॉडी है उसको साल भर के लिए रखे रहने दो और अगला साल जब आएगा तो तुम फिर से अच्छे से करवा चौथ का व्रत रखना और सही तरीके से पूजा करना, तुम्हारे पति जीवित हो जाएंगे। वो साल भर तक अपने पति की उसका इंतजार करती है। This is this shows की पेशेंस ऑफ ए लेडी, कि महिलाओं में कितना सब्र होता है और वो सब्र ही जो होता है वो उसका काम आता है कि साल भर तक वो अपनी पति की सेवा करती रहती है और साल भर बाद जब फिर से करवा चौथ का व्रत आता है तो वो विधि विधान से पूजा करती है और पूजा करने के बाद जैसा उसको उनको शंकर जी ने आशीर्वाद दिया था उनके पति जीवित हो जाते हैं। और मतलब यही है कि आपका, मुझे ये लगता है कि विधि विधान से पूजा के साथ साथ उसका दृढ़ विश्वास जो था, दृढ़ विश्वास जो है वो यहाँ पर बहुत बड़ा काम आता है। और बहुत इसीलिए बहुत सी चीज़ों में बोला जाता है विश्वासम फलदायकम, कि अगर आपका विश्वास है, आपकी पॉजिटिव थिंकिंग है, तो वो आपको जरूर फल देगी। तो हमारे यहाँ एक डॉक्टर थी, वो हमेशा बोलती मैं क्यों करवा चौथ रखूं, मेरे हस्बैंड कौन सा मेरे लिए साल भर में कोई व्रत रखते हैं।
जी।
तो मेरा ये कहना है कि नहीं, उनका अपना संस्कार है, मेल का एक अपना नेचर है और उस नेचर को हटाना नहीं चाहिए।
जी।
तो इसमें बहुत सारी बातें आती हैं।
बिल्कुल, और गृहस्थी की जो गाड़ी तभी आगे बढ़ती है जब दोनों पहिए नर और नारी हैं वो स्मूथ रहे, बैलेंस रहे, बराबर रहें। बात करवा चौथ की हम कर रहे हैं, कई बार ऐसा होता है कि जो आज की यूथ है वो करवा चौथ को ऐसा मानती है कि भाई करवा चौथ आने वाला है तो जो आज की यंग जनरेशन है, पहली बार दूसरी बार जो कर रहे होते हैं, वो प्रेशराइज करने लगते हैं अपने पार्टनर को, भाई करवा चौथ आने वाला है, मुझे ये साड़ी चाहिए, मुझे ये ज्वेलरी चाहिए, मुझे यहाँ जाना है।
प्रेशराइज तो कभी, मेरे विचार से प्रेशराइज तो कभी नहीं करना चाहिए।
और नहीं, कई लोग करते हैं कि भैया हम तभी रहेंगे।
हाँ, जो अगर खुशी, देखिए अगर जो चीज़ खुशी से मिलती है।
वो एक फीलिंग, वो फीलिंग जताते हैं आजकल की जनरेशन कि मैं आपके लिए व्रत रह रही हूँ तो आप मुझे क्या ला के दोगे, मतलब एक एहसान जस्ट कि मैं, हाँ हाँ इतने, हाँ तो मैं आपके लिए रहूँ कि इस बार मुझे क्या देंगे, डायमंड सेट देंगे कि मतलब वो फी-, वो जो पहले का, अ, जो सेक्रीफाइस था एक, अ, बीइंग लेडी, वो अब धीरे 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 ख़त्म होती जा रही है। अब ये एक फॉर्मल हो गया है कि मुझे आप गिफ्ट दो मैं रहूँगी। फिर वो नखरे भी होते हैं बहुत सारे, हाय मैं तो ये वो ये सब, मैं मतलब मैं तो बहुत सारे क्लाइंट रहते हैं ना, तो मैं
पहले एक भाभी एक लाइन एक लाइन ड्रॉ रहती थी, संकोच रहता था, आप कुछ वो बोल नहीं पाते थे, मगर अब वो लाइन थोड़ी हट के आज के न्यू
जी।
लेकिन प्रियंका जी, प्रियंका जी मैं यहाँ पर ये कहना चाहूँगी, इससे भी रिलेटेड एक पुरानी कहानी भी है जिसमें कि जो पत्नी है वो व्रत रख रही थी, और हम इस ज़माने की बात कर रहे हैं लेकिन वो कहानी में भी एक कहानी है, मुझे अभी आप लोगों ने बात की तो मुझे याद आ गई वो कहानी भी, कि जब पत्नी व्रत रख रही होती है तो वो सुबह से ही बोल देती है कि मैं आपके लिए व्रत रख रही हूँ और मुझे 20 गज का लहंगा चाहिए शाम को पूजा के लिए।
जनरेशन में आप हक से बोल देते हो कि हमें
तो उसके पति उतना अफोर्ड नहीं कर पाते हैं और वो सोचते हैं, तो वो पति बोलते हैं अच्छा ठीक है तुम व्रत रखो और मैं लहंगा लेके आ जाऊंगा शाम को।
ये, ये तो
प्रियंका जी यहाँ पूछना चाहेंगे कि अभी कोई ऑनलाइन आपने कंपटीशन रखा है करवा चौथ स्पेशल?
सिमरन, मैंने ना पूरे कोविड में ऑनलाइन ही ऑनलाइन कॉम्पिटिशन, अब करवाचौथ में मैं अब सिर्फ हाँ थोड़ा सा रिलैक्स करके बस हस्बैंड का।
That's why asking for. और इस बीच हमारे साथ में हैं पीजे फिटनेस की डायरेक्टर Prerna Jhadhwani जी, और साथ ही साथ फैशन जगत में भी अपना एक जाना पहचाना नाम है, ब्यूटी के फील्ड में भी जाना पहचाना नाम है। इनसे जानते हैं कि करवा चौथ जो जब भी ये व्रत रखती हैं तो किस प्रकार से ये पूरी तैयारी करती हैं, क्योंकि फिटनेस की क्लासेस चलाती हैं, सुबह खुद भी ये फिटनेस की क्लास में रहती हैं, एक्सरसाइज करती होंगी, तो नेचुरल सी बात है कि जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो हमें सबसे पहले तो प्यास लगती है और उसके बाद भूख।
हाँ जी।
तो करवा चौथ के दिन कैसे आप मैनेज करती हैं?
अ, सभी दर्शकों को, देखने वालों को सबसे पहले तो करवा चौथ की ढेर सारी शुभकामनाएं। और करवा चौथ ये ऐसा फास्ट है जो हस्बैंड के साथ साथ एक मदर इन लॉ का भी बॉन्ड कैरी करता है।
हम्म,
तो हमारे सिंधीज़ और पंजाबीज़ में एक रिचुअल है कि अगर आपको आपकी मदर इन लॉ अलाउ कर दे, मतलब परमिट कर दे कि आप करवा चौथ के दिन पानी पी सकते हैं, चाय पी सकते हैं या कुछ भी ग्लूकोज ले सकते हैं, तो आप वो ड्रिंक ले सकते हो।
हम्म,
तो बेसिकली मेरी मदर इन लॉ को पता है कि मैं टी हॉलिक हूँ, तो मैं अपनी टी को ग्रीन टी में कन्वर्ट करती हूँ, लाइक उससे बॉडी का एनर्जी लेवल भी बना रहता है और वो एंटीऑक्सीडेंट है, तो मेरी बॉडी दिन भर रिचार्ज रहती है।
हम्म, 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 हम्म,
सेकंड, अगर आप उस तरफ नहीं जाते हैं तो हमारे सबके घरों में तुलसी है, तुलसी और अदरक की चाय, उससे आप पूरा दिन एनर्जेटिक भी फील करते हैं और आपकी बॉडी में स्ट्रेंथ भी रहती है।
हम्म।
फिर आते हैं कि जैसे मदर इन लॉज अलाउ नहीं करते हैं कि कुछ भी नहीं खाना है, हमें आज बिल्कुल भूखा ही रहना है शाम तक, पूजा के बाद ही खाएंगे, तो एक दिन पहले हम अपनी बॉडी को जो सरगी बोलते हैं या मॉर्निंग में जो हम बिफोर चार बजे जो हम खाते हैं, उस मील को हाई प्रोटीन में कन्वर्ट कर दें।
हम्म। हम्म।
लाइक like, अगर आप लोग कोई ऑयली फैट फूड खाते हैं तो दिन भर एसिडिटी होने लगती है, बट अगर उसको हाई प्रोटीन में कन्वर्ट कर दें तो it will be helpful to the whole day.
जी।
आपकी बॉडी उसको बैलेंस कर लेती है। No need to take any carbohydrates, कोई भी फैट कुछ भी खाने की ज़रूरत नहीं है। और जहाँ तक वर्कआउट की बात है, एक बंदा ट्वेंटी फोर या फोर्टी एट आवर्स तक एक्सरसाइज करके, घर का काम करके, बिना खाए पिए सिर्फ पानी पे भी रह सकता है। तो it's all about fitness and आपका कोर कितना स्ट्रॉन्ग है, आपकी बॉडी कितना रिस्पॉन्ड करती है, टोटली अप टू you. पर हाँ, फिटनेस जर्नी सिर्फ एक दिन की नहीं है। जैसा मैं हमेशा अपने हर स्टूडेंट को कहती हूँ कि आप लोग सोचो कि मेरे पास कोई मैजिक स्टिक है, मैं आपको पतला या मोटा कर दूंगी, तो this is not a one day journey. हाँ, आपको बहुत तीन चार साल में एक स्ट्रॉन्ग कोर देने की गारंटी मैं लेती हूँ। तो बेसिकली बस it's totally up to your mindset, आप कितने ज़्यादा पॉजिटिव हो अपने वर्कआउट के लिए, अपने फिटनेस के लिए, और कितने पॉजिटिव हो अपनी बॉडी के लिए। क्योंकि जो भी हम व्रत या रिचुअल्स करते हैं वो कहीं ना कहीं हमारी फीलिंग्स, हमारी पॉजिटिवनेस से जुड़े हुए रहते हैं।
हम्म।
चाहे वो हम अपनी मदर इन लॉ के लिए सोचें या हस्बैंड के लिए सोचें, पूजा करने से कभी भी या पाठ करने से शांति नहीं मिलती जब तक आपके अंदर शांति नहीं हो। तो वो कहते हैं ना, अ, सारे जग में हम खुशियाँ ढूंढते हैं पर वो खुशी अंदर होती है।
बिल्कुल सही,
हम्म।
तो <laughs> इसलिए मैं हमेशा कह हाँ, मैं हमेशा कहती हूँ, अगर आप मतलब कोरोना ने भले किसी की लाइफ में कुछ भी किया, I am very happy with this period कि सब बिजी मॉम्स थी, सारे बिजी हस्बैंड्स थे, तो वो जो टाइम हमने हमारा क्वालिटी टाइम फैमिली के साथ स्पेंड किया था, कहीं ना कहीं वो लेक आउट था।
बिल्कुल सही। शांति की तलाश में कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है।
लेडीज़ को किटी में जाना है, क्लब्स में जाना है, पार्टी करनी है, पार्टी करने वालों को तैयारी करनी है होस्टिंग की, इवन क्लब के डायरेक्टर्स, प्रेसिडेंट सब बिजी हैं, फैमिली सेकेंडरी हो जाती थी। बट कोरोना ने वापस सिखाया कि नहीं, फैमिली प्रायोरिटी है। I am तो very happy with this.
जी। तो कोरोना ने कहीं ना कहीं खुशियां भी दी हैं, क्योंकि जो वर्किंग लोग थे वो सुबह से निकल जाते थे, रात में आते थे और कई बार तो लेट नाइट आते थे। तो इस पीरियड में, लॉकडाउन के पीरियड में लोगों को जानने का मौका मिला, उनके साथ अपना टाइम स्पेंड करने का मौका मिला और कहीं ना कहीं एक चीज़ जो कमी थी टाइम स्पेंड करने की, वो अब फैमिली मेम्बर्स में वो जो कमी थी उसको पूरी कर दिया कोरोना ने। कोरोना लाइफ भी इंजॉय की और साथ ही साथ आपने जाना यहाँ पर कि एक डॉक्टर होते हुए किस प्रकार से अपनी ड्यूटी निभाते हुए ये करवा चौथ का व्रत करती हैं। ब्यूटिशियन आराधना जी, इन्होंने बताया कि किस प्रकार से ऑनलाइन इन्होंने ब्यूटी के कंपटीशन करवाए। और बात अगर हम फैशन जगत की करें तो फैशन जगत में भी आ, ये भी अपना पूरा योगदान देती है, लेकिन साल में ये एक दिन जो है इसका ये बेसब्री से इंतज़ार करती हैं और साल भर करती हैं। और वहीं बात प्रियंका जी की करें तो कोरोना का टाइम था, लॉकडाउन का टाइम था, लेकिन इनका कुछ भी लॉक नहीं था क्योंकि सारे कंपटीशन जो थे वो ऑनलाइन थे। और जब मैं इनसे मिलती थी तो भी कहती थी अभी अगला कंपटीशन आने वाला है, उसके जजमेंट करना है, उसके रिजल्ट मुझे बताना है। तो मतलब कि कोरोना तो था, लेकिन बात अगर जबलपुर शहर की करें, एमपी की करें, तो सभी लोग ऑनलाइन जो आजकल एजुकेशन हो गई है, ऑनलाइन अगर आप मेकअप की क्लासेस हो गई हैं, ऑनलाइन आपकी स्टडी है, कंपटीशन है, सभी कुछ ऑनलाइन था। और बात बहुत अच्छी है कि हमारे शहर में ये जो करवा चौथ है बहुत अच्छे से मनाया जाता है। और साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहूँगी कि आज जो हमने ये स्पेशल टॉक लेकर आई थी आप सभी के लिए, वो यही कि आज के समय में जो करवा चौथ का महत्व है किस प्रकार से हो गया है, आज की जनरेशन उसे और इस रिचुअल्स को कितना मानती है, कितना फॉलो करती है। बस ज़रूरत है हमें कि जो हमारी भारतीय सभ्यता प्राचीन काल से चली आ रही है यूं ही चलते रहें। और चलते चलते मैं बस यही कहना चाहूँगी आप सभी को कि बाकायदा आप सोलह श्रृंगार कीजिए, मेहंदी लगवाइए और जब आप चांद के पास जाकर उसका दीदार करेंगे, अपने पति की लंबी आयु की कामना करेंगे, तो साथ ही साथ ये भी कोशिश कीजिए कि ये जो प्रेम, ये प्यार, ये मोहब्बत जो है वो एक दिन नहीं, वो पूरे साल के तीन सौ पैंसठ दिन हर एक हर एक पल रहे। और ये जो प्यार है हस्बैंड वाइफ का, क्योंकि ये ब्लड रिलेशन नहीं होता है, ये हमें ईश्वर बनाकर भेजता है हमारी जोड़ी, तो उनके लिए आप हमेशा एक जो महिला है अपने पति के लिए शक्ति रहे और उसका जो पति है उसका साहस बनकर रहे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you Simran.
हाथों में पूजा की थाली, आई रात सुहागों वाली।
हो चांद को देखूं हाथ में जोड़ूं, करवा चौथ का व्रत मैं तोड़ूं।
तेरे हाथ से पीकर पानी दासी से बन जाऊं रानी। आज की रात जो मांगे कोई वो पा जाए रे।